नमस्कार, एक बार फिर से हम स्वागत करते हैं आपका। दोस्तों हम लोग आज बात करने वाले हैं ईमेल के अंदर एक छोटा सा पर्टिकुलर टॉपिक है जिसका नाम है Mailbox, inbox और outbox. इन तीनों के बारे में हम लोग चर्चा करने वाले हैं कि Mailbox हमारा क्या होता है, inbox हमारा क्या होता है और outbox क्या होता है। इन तीनों चीजों के बारे में हम लोग पर्टिकुलरली एक एक बात को जानेंगे दोस्तों। तो आप लोग इसको देखने के लिए वीडियो को लास्ट तक बने रहिए, मजा आने वाला है। मैं बात कर रहा हूं ratnakar upadhyay और आप देख रहे हैं uniqueonlineguru चैनल। चलिए कुछ अच्छा सीखते हैं। तो दोस्तों हम लोग बात करने वाले हैं किसकी, हम लोग बात करने वाले हैं Mailbox, inbox, outbox. क्या क्या? Mailbox, inbox, outbox. अगर हम बात करें Mailbox की, किसकी बात कर लें भाई साहब, Mailbox की बात कर लें तो ये तो बताने की जरूरत नहीं है। Mailbox is a container. क्या होता है ये? ये हमारा एक कंटेनर है which contain all the mails via send और received, delete, junk, everything. Mailbox हमारा क्या होता है? एक कंटेनर होता है जहां पे हम और all collected, collected the mails like as a what's send and receive everything, all message here received. यहां पे सारे मैसेज हमारे अवेलेबल होते हैं। मैं बात करूं अगर it has a lots of folder, इसके अंदर बहुत सारे फोल्डर्स आते हैं। क्या आते हैं? इसके अंदर बहुत सारे फोल्डर्स आते हैं जिनको मैं बता दूं आप लोगों को। एक Mailbox हमारा क्या होता है, जैसे आपने देखा होगा आपके फोन में Mailbox होता है। एक मेल हम लोग, एक मेल नाम का क्या होता है, हमारे पास एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होता है जिसके माध्यम से हम मेल यूज कर पाते हैं। अगर हमें सेंड करना हो तो inbox मिलेगा, सेंड भी मिले, रिसीव करना हो तो सेंड करना हो तो रिसीव्ड मिलेगा। फिर उसके बाद क्या मिलेगा, Spam मिलेगा, ठीक है। और भी बहुत से ऐसे फोल्डर्स होते हैं। क्या होते हैं? बहुत से ऐसे फोल्डर्स होते हैं जिनके बारे में हम लोग जानते हैं। जंक की बात कर लें, Spam की बात कर लें, डिलीटेड की बात कर लें, एवरीथिंग की बात कर लें, ड्राफ्ट की बात कर लें, तो ये सारे चीज इसके अंदर आती हैं। ड्राफ्ट हमारा आ जाएगा, Spam आ जाएगा, जंक आ जाएगा, डिलीट आ जाएगा, ठीक है। ये सारे हमारे जो एप्लीकेशंस हैं, सॉरी, जो हमारे फोल्डर्स हैं आते हैं, इनके अंदर पर्टिकुलर वे में काम ये करता है। जैसे मान लीजिए Spam है तो everything is complicated message, draft है तो कोई मैसेज हम लोगों ने सेंड नहीं किया, inbox में जो रिसीव हुआ, सेंड मतलब जो हमने सेंड कर दिया, Spam ये, डिलीट ये, जंक ये, तो सारी हमारे फोल्डर्स जिसके अंदर आते हैं उसको हम लोग कहते हैं क्या, Mailbox कहते हैं। क्या कहते हैं भाई? उसको हम लोग Mailbox कहते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूं इसी में inbox की, किसकी मैं बात कर लूं? Inbox की बात कर लूं, तो आपको पता होना चाहिए inbox में हमारा क्या होता है, सारे मैसेज जो रिसीव किए गए हों, that's place where all the send data are received or stored. Inbox में क्या होता है, हमारे सारे जो डेटा होती है जो, अ, स्टोर्ड किए जाते हैं, जो हमारा अनटिल, अ, जो हमारे फुल्ली तरीके से, से, अ, हाँ, जो भी मैसेज हमारे ईमेल इनकमिंग मैसेज, इसको हम लोग कहते हैं, क्या कहते हैं इसको हम लोग, इसको हम लोग ऑल इनकमिंग मैसेज कह सकते हैं। All incoming message mails that's called क्या होगा हमारा inbox, यानी कि सारे मैसेज जो आते हैं अकॉर्डिंग टू डेट या फिर रैशनल टेबल के तरीके से हमारा सेव भी हो जाता है। क्या होता है, अकॉर्डिंग टू डेट की बात मैं कर लूं, अकॉर्डिंग टू डेट सारे मैसेज अगर inbox में सेंड हो रहे हैं, कहीं पे भी सेंड हो रहे हैं, जो हमारा फोल्डर है उसको हम लोग कहते हैं inbox. दोस्तों तीसरा जो हमारा बचता है outbox की अगर मैं बात कर लूं, किसकी बात कर लूं, मैं outbox की अगर बात कर लूं तो outbox एक थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड वे है। Outbox का मतलब क्या होता है कि वो एसएमएस, वो एसएमएस जिसे हम लोग सेंड करते हैं, all where the send data are stored. क्या होता है, all where send data stored, जहां पे क्या होता है सारे भेजे गए डेटा हमारे स्टोर्ड होते हैं, अदरवाइज फुल्ली सेंड और नॉट, ठीक है, अदरवाइज फुल्ली सेंड और नॉट की बात अगर हम लोग कर लें, अच्छे तरीके से भेजा गया है कि नहीं, फुल्ली तरीके से गया है कि नहीं, ये डिपेंड नहीं करता है। लेकिन यहां पे क्या होता है, अगर हमारे द्वारा भेज दिया गया है तो ये outbox में शो करता रहेगा। लेकिन अगर हम बात करें outbox की जगह सेंड की, अगर हमारा एक सेंड ऑप्शन की देखें तो सेंड ऑप्शन में भी तो हम लोग जो डेटा को भेजते हैं वो स्टोर्ड होता है। लेकिन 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 what is the difference between send data and outbox की बात करें तो सेंड डेटा में जो फुल्ली मैसेज सेंड होता है, जो फुल्ली मेल सेंड हमारा होता है उसको हम लोग कहते हैं सेंड डेटा। और जो भी हमारा फुल्ली हो या हाफ वेली हो, कुछ भी हो, सेंड हो जाता है, सेंड कर देते हैं, उसको हम लोग कहते हैं क्या, outbox कहते हैं। दोस्तों तो आप लोगों को हम आशा करते हैं कि ये तीनों चीज कंप्लीट हो गया होगा, Mailbox, inbox और दोस्तों outbox. किसकी बात किया हमने, Mailbox, inbox और आउट की बॉक्स, बॉक्स की बात आप लोगों ने चर्चा कर ली। बाकी अगर आप लोगों को कोई सुझाव देना है तो बिल्कुल आप लोग कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके कमेंट का रिप्लाई दूंगा। और अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई हो तो एक बार लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करेंगे। अगर वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।